आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही अलग तरीके का नाश्ता, जो कि आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा और आप अपने बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं इसे बना के। इसको बनाने में बहुत ही कम समय लगता है, झटपट बन जाता है नाश्ता। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पे मैदा। तो मैंने एक कटोरी मैदा लिया है, एक कप के लगभग में, और उसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप मैदा और बेसन की क्वांटिटी बढ़ा लीजिएगा। उसके बाद लेंगे एक कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ टमाटर, मिर्च नहीं डालना है हमें इसमें, और नमक लेंगे स्वाद के अनुसार, और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे डालेंगे काली मिर्च पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिला देंगे। उसके बाद हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो पानी इसमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा करके पहले पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी लिया है, तो पहले थोड़ा सा डाल लेते हैं, उसके बाद फिर से इसको मिलाएंगे। घोल को बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो अभी मैं पूरा एक गिलास का पानी ऐड कर देती हूँ इसमें। ये मैंने पूरा एक गिलास का पानी ऐड कर दिया है। अभी इसको मिलाते हैं, देखते हैं कितना गाढ़ा होता है। तो अभी जो हमारा घोल एकदम परफेक्ट है, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, इतना ही गाढ़ा हमें इसे बनाना है। उसके बाद लेंगे एक पैन, नॉन स्टिकी पैन लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे आप इसे तवे पे भी बना सकते हैं। तो इसमें डालेंगे सिर्फ दो चम्मच तेल, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। और एक मोटी लेयर में इस घोल को इसमें डाल देंगे, पतला नहीं, थोड़ा सा मोटा बनाएंगे, इसलिए घोल थोड़ा ज़्यादा डालेंगे ताकि मोटा चीला बने। तो चारों तरफ से फैला के घोल को डाल देंगे और फ्लेम को एकदम से लो कर देंगे। हाई फ्लेम पे इसको बिल्कुल भी नहीं बनाएंगे, एकदम लो कर देना है और इसको ढक देंगे और छोड़ देंगे दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि दूसरा तरफ जो है वो पक चुका है। तो जब चेक कर लेंगे, अगर पक गया हो तो उसको पलट देंगे। तो एक तरफ देखिए अच्छे तरीके से लाल हो गया है, तो दूसरी तरफ पलट देंगे और साइड साइड से थोड़ा सा और तेल ऐड कर देंगे। तो ये हम बना रहे हैं चीला, जो कि अक्सर आप अपने घर में बनाते होंगे, लेकिन इस चीले को हम थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे जो कि बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर से मैं थोड़ा सा इसको कट कर रही हूँ, तो इसमें डालूँगी थोड़ा सा तेल, इसलिए क्योंकि ये कच्चा ना रहे, क्योंकि कच्चा नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी। तो थोड़ा सा ऊपर से तेल डाल देते हैं और फिर से इसे ढक देंगे उसी तरीके से लो फ्लेम पे ही। और फिर दो तीन मिनट के बाद इसको देखेंगे तो दूसरी तरफ से भी ये पक चुका है, तो फिर से इसे पलट देंगे। तो देखिए दूसरी तरफ से भी ये पक गया है। तो अभी हम इस पे डालेंगे सॉस। तो ये मैंने टोमेटो केचप लिया है, बच्चों को इसका टेस्ट बहुत पसंद होता है, तो इसमें केचप लगा देंगे चारों तरफ से। और अब हम इस चीले को पिज़्ज़ा का रूप दे देंगे, बिल्कुल पिज़्ज़े की तरह लगेगा ये। तो सॉस लगाने के बाद इसके ऊपर डालेंगे ढेर सारा चीज़। तो यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, चारों तरफ से अच्छे से चीज़ डाल देंगे, ये पिज़्ज़ा की तरह बिल्कुल हो जाएगा। और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ऑर्गेनो और थोड़ा सा ही डालेंगे इस पर चिली फ्लेक्स।
तो अब इसको इसी तरीके से लो फ्लेम पे फिर से ढक देंगे, क्योंकि जो चीला है वो तो पक चुका है, बस चीज़ को मेल्ट होने का देर है। तो जैसे ही चीज़ मेल्ट होगा, हमारा जो बन के तैयार हो गया है पिज़्ज़ा, मतलब चीला और प्लस पिज़्ज़ा, इसमें दोनों का ही टेस्ट है। ये बहुत ही अलग तरीके का नाश्ता है, आपको बहुत पसंद आएगा। तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। ये आपके घर में ना बड़ों को, बच्चों को, सबको बहुत पसंद आएगा। ऊपर से देखने में लग रहा है कि ये पूरा पिज़्ज़ा है, लेकिन अंदर से ये पूरा चीला है। मतलब बेस बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से चीला बनाइए, उसके ऊपर इसी तरह से चीज़ डालिए और बन के तैयार हो गया है हमारा एकदम नए तरीके का पिज़्ज़ा। तो आप अपने बच्चों को बना के ज़रूर खिलाइएगा, उन्हें बहुत पसंद आएगा। और हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी।